दोस्तों, Desi jadi butiyan की प्रमाणिक जानकारी देने वाले आपके अपने चैनल Desi jadi butiyan पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके सामने शेयर करने जा रहा हूं अर्जुन, जिसे हृदय रोगों की रामबाण औषधि माना जाता है। इसी अर्जुन औषधि की पहचान, उसके प्रयोग करने के तरीके और उसके लाभकारी फायदों के बारे में जानकारी आज के वीडियो में आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। दोस्तों, अर्जुन का लैटिन नेम है terminalia arjuna. Terminalia का अर्थ होता है जिन वृक्षों के पत्ते उनकी शाखाओं के अंत तक जाते हैं। अर्जुन में इसके पत्ते इसकी शाखाओं के अंत तक जाते हैं, इसलिए इसका नाम terminalia arjuna रखा गया है। अर्जुन का वृक्ष पहाड़ी क्षेत्रों में सभी नदी नालों के किनारे पाया जाता है। इस कारण से इसका नाम नदी सर्च भी रखा गया है, यानी जो नदियों के किनारे पाया जाता है। यह 60 से 80 फीट तक ऊंचा और सीधा होने के कारण इसे वीर वृक्ष भी कहा जाता है। इसके तने की बाहरी छाल सफ़ेद होने के कारण इसे धवल भी कहा जाता है। अर्जुन के छाल के पेड़ से छाल उतार लेने पर वह दोबारा आ जाती है। इस छाल का औषधि प्रयोग हृदय रोगों में होता है। छाल को दोबारा उगने में लगभग 2 से 3 साल लगते हैं। एक वृक्ष में छाल 3 साल के बाद मिलने लगती है। यह छाल वर्ष में एक बार स्वयं ही निकलकर चादर के समान नीचे गिर पड़ती है। मार्केट में अर्जुन की छाल आसानी से मिल जाती है। अगर आपको असली अर्जुन की छाल की पहचान करना है तो असली छाल थोड़ी सी मोटी और नरम होती है, बाहर से सफ़ेद और अंदर से चिकनी मोटी और लाल रंग की होती है। यह खाने पर स्वाद में कसाय यानी कसैली महसूस होती है। इस छाल की तासीर ठंडी होती है। इस छाल का प्रयोग हृदय रोगों में किया जाता है। आप वीडियो में देख सकते हैं, ये अर्जुन छाल है, इसकी पहचान आप कर लीजिए दोस्तों। अर्जुन के वृक्ष के पत्ते अमरूद के समान 7 से 20 सेंटीमीटर लंबे और आयताकार होते हैं। ऊपरी भाग चिकना और नीचे का भाग थोड़ा सा रूखा और धारियों युक्त होता है। इसके ऊपर जो है सफ़ेद फूल लगते हैं जो कि श्वेत और पीले मंजरियों में आते हैं। अर्जुन के वृक्ष को प्रारंभिक अवस्था में बाहर से देखने पर इसकी पत्तियां सुर्ख, थोड़ी सी गुलाबी और लाल रंग की नज़र आती हैं बाहर की तरफ, और अंदर की तरफ जो है गहरे हरे रंग की होती हैं। अर्जुन के फल कमरख या जिसे कैरम्बोला या स्टार फ्रूट भी कहते हैं उसके समान होते हैं, लेकिन आकार में छोटे होते हैं। फल 5 या 7 धारियों वाले 2 से 5 सेंटीमीटर लंबे होते हैं।
जो कच्ची अवस्था में हरे, पीले और पकने पर भूरे और लाल रंग के हो जाते हैं। फलों की गंध अरुचिकर होती है और इनका स्वाद भी कसैला होता है। यह फल शीत या बसंत ऋतु में पकते हैं। इन्हीं फलों को ज़मीन पर बो देने पर अर्जुन का वृक्ष उत्पन्न हो जाता है। यहीं अर्जुन के बीज भी हैं। हिंदी में अर्जुन को कहुआ, काहू, उर्दू में अर्जुन, गुजराती में सादादो, तमिल में मरुदु, कन्नड़ में मुगडी और इंग्लिश में इसे ही वाइट मुर्दाह कहा गया है। दोस्तों, अर्जुन हृदय रोगों की रामबाण औषधि है। इसकी छाल में अर्जुटेनिम ग्लाइकोसाइड पाए जाते हैं। इसके अलावा कैल्शियम, मैग्नीशियम, टेनिम भी पाए जाते हैं। यह हार्ट बीट को नियंत्रित करती है और स्ट्रोक के खतरे को कम करती है। हृदय की मांसपेशियों को मजबूत करके हृदय में होने वाले ब्लॉकेज को दूर करने में लाभदायक सिद्ध हुई है। छाल का क्षीरपाक विधि से सेवन करने से अर्जुन की रुक्षता दूर हो जाती है। अर्जुन का काढ़ा या अर्जुन की चाय, इनमें से क्या पीना चाहिए यह आपकी उम्र पर भी निर्भर करता है। वृद्धावस्था यानी बुढ़ापे में शरीर में वात की वृद्धि होती है, रूक्ष गुण से वात बढ़ता है, इसलिए आपको वृद्धावस्था में हृदय रोग होने पर अर्जुन क्षीरपाक विधि से सेवन करना चाहिए। और अगर आप 30 से 40 साल के युवा हैं तब आप अर्जुन का काढ़ा पी सकते हैं। अर्जुन की छाल मोटापे में भी बहुत लाभकारी होती है। अर्जुन के छाल में और दालचीनी मिलाकर काढ़ा बनाकर पीने से महीने भर में ही आपको इसका असर दिखने लगता है। दोस्तों, मुंह के छाले में भी अर्जुन की छाल का काढ़ा पीना फ़ायदेमंद है, या फिर आप नारियल के तेल में इसकी छाल के चूर्ण को मिला लें और मुंह के छालों पर लगाएं, इससे मुंह के छाले ठीक हो जाते हैं। इसके अलावा अगर आपके शरीर में कहीं घाव या अल्सर या नासूर है तो अर्जुन के काढ़े से उसको पहले अच्छी तरह से साफ करें, फिर इसका अर्जुन की छाल का लेप लगाएं, उससे यह जल्द ठीक होने लगते हैं। यह सब अर्जुन की छाल के कसाय होने से होता है, क्योंकि कसाय रस आयुर्वेद में स्तंभन और व्रणरोपक माना जाता है। हड्डी के टूटने पर इसकी छाल का सेवन दूध के साथ करना चाहिए। महिलाओं के सफ़ेद पानी और अत्यधिक रक्तस्राव की समस्या या फिर बवासीर में मस्सों से खून आने की समस्या या फिर रक्त बहने जैसी अन्य समस्याओं में यह रक्त रोधक होने के कारण छाल बहुत फ़ायदा करती है। मूत्र में जलन या पेशाब रुक रुक कर आने की समस्या में या एसिडिटी में भी अर्जुन की छाल बहुत ही फ़ायदेमंद है। दोस्तों, आशा करते हैं इस वीडियो से आपको अर्जुन के बारे में संपूर्ण जानकारी प्राप्त हो गई होगी। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।